Hello student, welcome to my YouTube channel math study point. Student देखिएगा, हमारा ये numerical analysis में solution of algebraic and transcendental equation का चैप्टर चल रहा है और इस चैप्टर के मैंने आपको न्यूटन्स रैप्शन मेथड और रेगुलर फॉल्सी पोजीशन मेथड के लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो Student उस लेक्चर्स को देखिएगा। और आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे iteration method. Iteration method की हेल्प से हम किसी इक्वेशन का रियल रूट किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, आइए उसको डिस्कस करते हैं। Student ये हमारा नेक्स्ट फार्मूला आता है iteration method. Iteration methods की हेल्प से हम किसी इक्वेशन का रियल रूट किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। सपोज ये आपके पास कोई इक्वेशन है f of x equals to 0, ठीक। तो इस इक्वेशन को हमने इस फॉर्म में एक्सप्रेस कर लिया, मतलब x की वैल्यू को एक x की वैल्यू इसी वेरिएबल x की टर्म्स में हम फाइंड आउट कर लेंगे। मतलब ये जो हमारा इक्वेशन दे रखा है ना f x equals to 0, इसको हम इस फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे, मतलब x की वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे। और इनिशियली इसका हमने x not एक अप्रॉक्स वैल्यू कंसीडर कर लिया है कि ये इसका रूट है, इनिशियली हमने कंसीडर कर लिया है। तो अब देखिएगा इससे बेटर रूट हम और निकालना चाह रहे हैं, तो वो रूट हमने क्या मान लिया x1। तो x1 आप कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखो x के प्लेस पर हमने x1 रखा और यहाँ पर x0 रख दिया, ठीक है। फिर इससे नेक्स्ट अप्रॉक्स वैल्यू हम निकालेंगे, x1 के प्लेस पर देखिए क्या आ गया x2, यहाँ पर x0 के प्लेस पर xn। तो इसको Student हमने जनरलाइज कर दिया, ये हमारा फार्मूला बन गया है। इसका ना एक्चुअली एक्यूरेट कोई फार्मूला नहीं होगा, ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग फार्मूले को हमें यहाँ पर फॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब देखिएगा इसके लिए कुछ बाउंडेशन भी है कि iteration method हमारा कब यूज एप्लीकेबल है यहाँ पर। तो हमने वही लिखा है, also the iteration method is converts conditionally and the condition, मतलब iteration method कब हमारा एप्लीकेबल है, जो आपने फाई ऑफ एक्स की वैल्यू निकाला है इसका डेरिवेटिव निकालिए और इसके मोड की वैल्यू 1 से लेस आनी चाहिए। कहाँ पर किस पॉइंट पर लेस आने, जो आपका रियल रूट जो भी आप इनिशियली वैल्यू आप कंसीडर कर रहे हैं, मतलब इसमें भी हम दो वैल्यू को ना, एक वैल्यू पे देखेंगे फंक्शन की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, एक पर नेगेटिव आ रही है, उस इंटरवल में कोई सी भी एक वैल्यू लिख लीजिए, ले लीजिएगा आप, तो उस वैल्यू उस पॉइंट पर इस की वैल्यू 1 से लेस आनी चाहिए। अगर 1 से लेस आ रहा है उस इंटरवल में उसकी किसी एक नेबरिंग पॉइंट पर, तो ये iteration method हमारा एप्लीकेबल है। अगर नहीं आ रहा तो हम यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो हमें दूसरी तरह से इस फंक्शन को फॉर्म करना पड़ेगा, जैसे x की वैल्यू निकाली है, लेकिन ये कंडीशन आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है ना। चलिए आइए इस पे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाँ देखिएगा Student, ये आपको इक्वेशन दे रखा है, इसको हमने f of x consider कर लिया, x cube plus x square minus 1। तो इसमें भी हम न्यूटन रैप्शन मेथड और जो मैंने आपको रेगुलर फॉल्सी पोजीशन मेथड बताया था उसकी उसी जैसे उसमें हमने दो वैल्यूज़ को रखा था, एक पर नेगेटिव आना चाहिए एक पर पॉजिटिव, इसमें भी चेक करेंगे हम। तो सपोज हम चलिए चेक करते हैं।
सपोज मैंने यहाँ पर ना 0 रखा, ऐसे ट्राई कर लीजिएगा आप, 0 प्लस 0 माइनस 1 माइनस 1 आ गया, तो ये वैल्यू कैसा आ गया आपका, निगेटिव। एक निगेटिव आना चाहिए और एक पॉजिटिव आना चाहिए। 1 प्लस 1 माइनस 1, तो ये कितना आ गया 1, कैसा आ गया पॉजिटिव। ठीक है, हमें निगेटिव और पॉजिटिव की ही आवश्यकता है। तो इस इक्वेशन का जो रियल रूट है वो किसके बीच में लाई करेगा, 0 एंड 1 के बीच में। तो हम लिख सकते हैं real root of f x, ये जो हमारा इक्वेशन दे रखा है is lies between, किस किस के बीच में लाई करेगा, 0 एंड 1 के बीच में। ठीक है, 0 और 1 के बीच में हमें पता चल गया इसका रियल रूट हमारा लाई कर रहा है। तो अभी मैंने बताया था ना iteration method में जो भी आपको इक्वेशंस गिवन है, देखो ये तो इक्वेशन है गिवन, now क्या गिवन है देखिएगा, x cube plus x square minus 1। देखिए Student अब यहाँ से हम ना कैलकुलेट करते हैं, देखो आप एक्स क्यूब प्लस एक्स, तो फिर आप देखिएगा आप यहाँ से ना एक्स स्क्वायर कॉमन ले लीजिएगा, तो क्या बचेगा आपका x plus 1 equals to, sorry ये कितना बचेगा 1, एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालेगा 1 अपॉन एक्स प्लस 1, तो x की वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे अंडर रूट में 1 अपॉन एक्स प्लस 1। तो Student देखिएगा ये जो x की वैल्यू निकल कर आया है ना, इसी को हम 5x consider करेंगे। ठीक है, तो आप देख रहे हैं phi of x हमारे पास ये आ गया है। ठीक, अब इसका आप ना डेरिवेटिव फाइंड आउट करो फाई डैश एक्स। तो Student देखिएगा इसका हम डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे तो -1 अपॉन 2 x plus 1 की पावर 3/2 ये आ जाएगा। तो Student देखिएगा इसका ना हम मॉडुलस फाइंड आउट करते हैं, तो इसका मॉडुलस फाइंड आउट करिएगा -1/2 1 अपॉन एक्स प्लस 1 की पावर 3/2 मोड में फाई डैश एक्स। ठीक है, तो Student देखिएगा क्या निकल कर आता है 1 अपॉन 2 x plus 1 3/2। हम चेक कर रहे हैं कि पहले देखिएगा इस ये जो हमने x का 5x value निकाला ये इटरेशन फार्मूले के लिए एप्लीकेबल है या नहीं। तो हमने बताया था जो भी हम इंटरवल लेते हैं 0 से 1 के बीच में, उसके एक नाइबरिंग मतलब 0 से 1 के बीच में कोई भी वैल्यू रख के देख लीजिए, ये वैल्यू हमारा 1 से लेस आ रहा है या नहीं आ रहा है, आप चेक कर सकते हैं। सपोज आपने इफ़ देखिएगा x equals to 1/2 ले लिया, कुछ भी ले सकते हैं आप, मर्जी है आपकी। ठीक है, 0 से 1 के बीच में ही लेना है आपको, ये भी ध्यान रखिएगा। तो देखिएगा ये पुट करते हैं हम 1/2 प्लस 1 कितना बचेगा आपका 3/2, 3/2। तो ये वैल्यू देखिए Student 1 से लेस आएगा कि नहीं आएगा, 1 से लेस आएगा आपका। तो hence iteration method is applicable. तो iteration method को आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, is applicable. ठीक है, तो ये जो हमने फॉर्म बनाया यहाँ पर ना, उस वहाँ पर iteration method को हम एप्लीकेबल कर सकते हैं। तो देखिए इटरेशन फार्मूला क्या निकल कर आएगा यहाँ पर, iteration formula is. अब देखिए हमारा इटरेशन फार्मूला क्या निकल कर आता है, देखिएगा। देखिएगा Student, इसको ना इस तरह से लिख सकते हैं xn plus 1 या phi of xn, इस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो 1 अपॉन, ठीक है ना, x के प्लेस पर या xn plus 1 इस तरह से पुट कर सकते हैं। तो इनिशियली जो एक रूट ले लीजिए 0 से 1 के बीच में, तो देखिएगा टेक सपोज हमने x naught equals to 0 1 के बीच में जैसे 0.5 हमने कंसीडर कर लिया, ठीक है। 0.5 जरूरी नहीं 0.5, आप 0.4 0.3 कुछ भी ले कंसीडर कर सकते हैं। अब देखिएगा हम यहाँ पुट करेंगे, पुटिंग n के प्लेस पर 0, तो 0 पुट किया, देखिएगा x1 phi of x naught 1 upon x naught plus 1। X naught की वैल्यू देखिएगा कितना है आपका 0.5 प्लस 1, तो ये कितना बचेगा आपका 1.5, ठीक है। तो इसका वैल्यू निकालिएगा स्क्वायर रूट में 1.5, ठीक है। तो इस स्क्वायर रूट की वैल्यू आ रही है स्क्वायर रूट 1.5 1.22474। तो आप देख रहे हैं 1 डिवाइडेड बाई 1.22474। तो Student देखिएगा ये वैल्यू आ रही है 0.81650। ठीक है Student, ये हमने x1 निकाला। इसी तरह से Student आप निकालिएगा x2, x2 find out करिएगा तो ये आपका आएगा phi of x1 1 upon square root में x1 plus 1, ठीक है। इस तरह से देखिएगा x1 की वैल्यू देखिएगा कितना है, ये निकाला हमने 0.181650 प्लस 1, तो Student ये आपका आ गया है 1.81650, ठीक है। ये देखिएगा 1.34778, तो Student देखिएगा 0.74196 ये आ जाएगा आपका। तो आप यहाँ देख रहे हैं x2 0.74196। तो Student देख रहे हैं ये हमने x1, क्या ये दोनों वैल्यू मैच कर रहा है? नहीं मैच कर रहा है, तो इसको कंटिन्यू रखिएगा जब तक कि वैल्यू ये मैच नहीं करती हैं। x1 x2, इसी तरह देखिएगा Student x3 हम फाइंड आउट करेंगे, phi of x2 कहेंगे तो देखिएगा Student क्या निकल के आएगा 1 अपॉन अंडर रूट में x2 plus 1। x2 की वैल्यू देखिएगा आपने ये निकाला है 0.74196 प्लस 1।
1.74196, ठीक है, ठीक, ये आ जाएगा 1 अपॉन 1.31983। तो Student देखिएगा x3, तो ये कितना बचेगा 0.75767। x2 x3, देखिएगा ये वैल्यू क्या मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है, तो इसको आप कंटिन्यू रखिएगा। देखिएगा x4, तो x4 अगर आप फाइंड आउट करते हैं तो क्या बचेगा 5 x3। तो Student आप इसको निकालेंगे मोड में क्या बचेगा x3 plus 1 x3, तो 0.75767 प्लस 1, तो ये क्या बचेगा देखिएगा 1.75767। तो यहाँ देखिएगा x4, ये वैल्यू आपका आएगा 1.32577, ठीक है। तो देखिएगा x4, तो Student ये बचेगा 0.75428, ठीक है। x4 देखिएगा Student मैच कर रहा, हाँ देखिएगा टू प्लेसेस आपके मैच करने लगे, ठीक है ना। चलिए और निकालते हैं x5, तो आप देख रहे हैं 5 ऑफ x4 कहलाएगा आपका ये 1 अपॉन x4 plus 1। x4 की वैल्यू देखिएगा 0.75428 प्लस 1, तो Student ये हमारे वैल्यू आ जाएगी 1.75428। अब आप इसका कैलकुलेशन करिए x5, तो Student देखिएगा ये इसका स्क्वायर रूट आ रहा है 1.32449, ठीक है, x5। तो Student देखेंगे ये वैल्यू आ रही है 0.75501, ठीक है। x5 देखिएगा आप अभी डेसिमल के सभी प्लेसेस मैच नहीं कर रहे हैं, तो Student हम नेक्स्ट वैल्यू निकालते हैं x6। तो x6 को हम क्या कहेंगे 5 ऑफ x5 1 upon under root में x5 plus 1 0.75501 plus 1 1 upon square root में देखिएगा 1.75501 1 अपॉन 1.32477, ठीक है। इसको कैलकुलेट करते हैं, देखिएगा x6, तो Student ये हमारा आ रहा है 0.75485, ठीक है Student देखिएगा मैच नहीं कर रहा है, चलिए और ट्राई करते हैं। x7 5 of x6, तो Student इटरेशन फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जब इसको हम यहाँ रख रहे हैं तो ये आपका आएगा x6 plus 1। ठीक है, x6 की वैल्यू 0.75485 प्लस 1, 1.75485। ठीक है, इसकी वैल्यू निकालिए, इसका स्क्वायर रूट 1.32471। x7 इसको डिवाइड करेगा तो Student देखिएगा ये वैल्यू आ रही है 0.75488। ठीक है, देखिएगा डेसिमल के 4 प्लेसेस आपके मैच करने लगे, 0.748, 0.748। चलिए एक वैल्यू और ट्राई कर लेते हैं, x8 5 x7 कह सकते हैं इसको हम, अंडर रूट में देखिएगा x7 plus 1, x7 0.75488 plus 1। ठीक है, 1.75488। ठीक, चलो इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं। स्क्वायर तो Student देखिएगा ये वैल्यू हमारा आ रहा है 1.32472। ठीक है, तो इसको देखते हैं क्या आ रहा है। तो Student ये आ रहा है 0.75488। हाँ Student देखिएगा ये आपका मैच कर गया। आप इसको देखिएगा और ये वैल्यू देखिएगा, ये वैल्यू हमारा मैच कर रहा है, तो यही हमारा इस इक्वेशन का क्या हो जाएगा, रियल रूट। किसकी हेल्प से निकाला हमने, इटरेशन फॉर्मूले की हेल्प से फाइंड आउट, iteration method की हेल्प से फाइंड आउट करा है। तो Student देखिएगा आपने, आप देखिएगा x7 x8 की वैल्यू 0.75488 आ गया, तो इस इक्वेशन का ये रियल रूट आ गया। तो आप लिख सकते हैं hence real root of given equation, इस गिवन इक्वेशन का जो रियल रूट है 0.75488, ये आ जाएगा आपका। ठीक है, सो Student उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज का मेरा ये iteration method का लेक्चर पसंद आया होगा। और Student आप लोग भी अपने टेक्स्ट बुक के और क्वेश्चन को भी ट्राई करके देखिएगा। और अगर आप लोगों का मेरा लेक्चर पसंद आया तो अपने मेरे इस लेक्चर को आप अपने फ्रेंड्स में शेयर करिएगा, इसको लाइक करिएगा, इस पर कमेंट्स करिएगा। और अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.